अंतरास्ट्रिय महिला दिवस पर अखिल भारतिय विद्दार्थी परिशत द्वारा मिसन साहसी कारेक्रम का आयोजन किया गया इस कारेक्रम का आयोजन जेन्यू केंपस के अंदर किया गया कारेकरम का मकसद अंतराश्ट्रिय महिला दिवस पर महिलाओं को Self Defense की ट्रेनिंग देना था Self Defense की ट्रेनिंग JNU की कई छात्राओं को दी गई जिसके अलावा जो जुग्यों से आसपास के बच्चियां आई थी उनको भी Self Defense की ट्रेनिंग दी गई तस्वीरें आप देख रहे हैं JNU कैंपस की जहां पर अंतराश्ट्रिय महिला दिवस पर अकिल भारतिय विद्याथी परिशद ने मिसन साहसी कारेकरम का आयोजन किया इस कारेकरम में महिलाओं को चात्राओं को और आसपास की कॉलनियों से आई हुई चोटी चोटी बच्चियों को Self Defense की ट्रेनिंग दी गई ताकि वो अपने आपको खुद सुरच्चित रख सकें तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर महिलाओं बच्चियों चात्राओं को Self Defense की ट्रेनिंग दी जा रही है कारेकरम में भाजपा की नेता कुसुम खत्री भी पहुँची उन्होंने इस कारेकरम के बारे में क्या कहा आपको सुनवाते हैं नारी शक्ति मजबूत है हिंदुस्तान की परमपराओं से आप सोच सकते हैं समझ सकते हैं कि नारी शक्ति के अंदर शक्ति सरूपा हमारे यां नारी को शक्ति का रूप कहा गया है हर नारी के अंदर हमारे यां पूजा होती है उसको कन्या के रूप में पूजा जाता है उ सिर्फ हमें अपने नारी की शक्ति को जगाना है कि हर मेरी बेटी हर मेरी बेहन के अंदर दुरगा और काली है उसे डरने की जरूरत नहीं अगर वो जाग गई तो सीना फार देगी उसको टच करने वाले को तो आपने सुना कि कुसम खत्री ने किस तरीके से महिला दिवस पर इस कारेकरम के आयोजन में पहुची और उनने क्या कुछ कहा इसके बाद हम आपको सुनवाएंगे कि यहां पर जो मौजूद छात्राइं थी और जो इस कारेकरम में लगी हुई अन्य महिलाएं थी उन्हों दो इस कारेकरम के बारे में क्या कहाँ यह कारेकरम महिला दिवस पर आयोजित हुआ है। मुझे लगता है कि हर किसी के अंदर कुछ और कुछ ऐसा होता है जो वो ऐसे सिच्वेशन में नहीं बदा उती हैं तो चाहां पर यहां पर हुआ है वह बहुत बेसिक टेकनीक्स थी और हम लोग उसे हर लगा इंपलाई भी कर सकते हैं यह नहीं को बल का यूज करना है बस आपको दिमाग लगाना है और कोई भी ऐसी चीज़े नहीं थी जो इतनी जाना डिफिकल्ट हो जो हम लोग नहीं कर पाएं तो ऐसे कुछ भी नहीं था आज हमारा मेगा डेमोंस्ट्रेशन था आठ मार्च विमेंस टेके उपलक्ष पे तो आज सारी चात्राइं आई थी जो दो दिन ले चुकी हैं हमने उसमें उन्हें सेल्फ डिफेंस की ट्रेइनिंग दी हैं जिसमें उन्हें फीजिकली एज्विल आज हाउव डेयाफ टु तो उस टाइम पे वह कैसे उस चीज को परास्त कर सकते हैं तो यहां पर एबीवीपी ने ओर्गेनाइस किया था ट्रेइनिंग दो दिन के लिए पांच और शे को तो उसके पहले से हमेशा से मेरा ये मन था कि मैं सेल्फ डिफेंस ट्रेइनिंग लूँ ताकि मैं कभी भी अ मुझे बहुत हैल्फ करेगा जैसे कि किसी भी सिचुएशन में अगर मैं बस में हूँ मैं आटो में हूँ या फिर मैं रास्ती पर चल रही हूं और मुझे लग रहा है कि हां कोई मुझे अटाक करने वाला या फिर मुझे खत्रा है तो मैं दूसरे को चलाने के बज़ाए म मैं खुद पर निर्भर हो सकती हूँ